Hello everyone and once again welcome to WsCube Tech, myself Umar Tazkeer. Guys इस पर्टिकुलर वीडियो में देखने वाले हैं किस तरीके से हम होवर्स को ट्रैक कर सकते हैं, राइट गाइस। तो यहाँ पर आप देख सकते हो मेरे लैपटॉप स्क्रीन के ऊपर केस हम लोग मान के चलते हैं कि अगर कोई यूज़र जो हमारी वेबसाइट के ऊपर आता है, इस स्पेसिफिक पेज के ऊपर आता है, गैलरी वाले पेज के ऊपर, और यहाँ पर वो अगर होवर करता है, ठीक है, कोई भी एक इमेज हम लोग ले लेते हैं, यहाँ पर अगर वो होवर करता है तो ये जो वो एक्टिविटी कर रहा है ये हम एज इवेंट, या जो इंटरेक्शन कर रहा है ये हम एज इवेंट गूगल एनालिटिक्स में ट्रैक कर पाए यूजिंग जी टी एम। तो इसको हम लोग प्रैक्टिकली देखने वाले हैं किस तरीके से हम इसको कर सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं। तो गाइज इसके लिए हमें एक कस्टम टैग क्रिएट करना पड़ेगा। चलिए शुरू करते हैं हम लोग। तो गाइज यहाँ पर हम लोग आ जाते हैं जी टी एम में और यहाँ पर हम लोग आ जाते हैं टैग्स में, फाइन। तो यहाँ गाइज टैग्स में हम लोग न्यू के ऊपर क्लिक करेंगे और यहाँ पर मैं लिख देता हूँ custom H T M L for hover, right, custom H T M L for hover, fine. तो ये गाइज मैं लिख देता हूँ और ये वाला जो हमारा टैग है इसको हम लोग यहाँ से custom H T M L select कर लेंगे और यहाँ पर इस पूरे टैग को मैंने यहाँ पर लिख रखा है, तो ये मैं आपको डिस्क्रिप्शन में भी मेंशन कर दूंगा, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। मैं इस टैग को पूरे के पूरे टैग को यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ, जो स्क्रिप्ट है हमारी, फाइन, इसको हम लोग यहाँ पर एंटर कर देंगे, जो स्क्रिप्ट मैंने कॉपी की हुई है। अब गाइज यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट चीज़ है, फाइन, यहाँ पर जो आप देख रहे हो ट्रैक होवर इंटेंट, और यहाँ पर जो आप देख रहे हो image dot W P image twenty six, fine, ये जो ट्वेंटी सिक्स लिखा हुआ है this is basically the class of this image, ठीक है, इस इमेज की ये क्लास है, क्योंकि इस इमेज को यूनिकली आइडेंटिफाई करने के लिए कि इसी इमेज के ऊपर होवर हो तभी हमें उसे एज इवेंट लेना है, ऐसा नहीं है कहीं पर भी होवर हो जाएगा तो हम उसे एज इवेंट नहीं लेने वाले हैं। ये एक जो स्पेसिफिक इमेज हमें यहाँ पर दिख रही है लास्ट वाली, इसी को हमें लेना है। तो गाइज यहाँ पर इस चीज के लिए हम लोगों ने यहाँ पर एक और जो लाइन का कोड है वो लिखा हुआ है। बाकी गाइज यहाँ पर जो आप बाकी का कोड देख रहे हो, ठीक है, ये जो पूरा बाकी का आप कोड देख रहे हो this is basically common, ये कॉमन रहेगा, तो मैं जब आपको स्क्रिप्ट दूंगा तो आप इसको यूज कर सकते हैं। बाकी यहाँ पर जो आपको ऐड करना है वो आप जो भी इमेज को होवर को ट्रैक करना चाहते हैं उसके आपको यहाँ पर क्लास को ऐड कर देना। जैसे मैंने डॉट करके W P image twenty six इसको मैंने ऐड किया, मैं आपको दिखा भी देता हूँ। यहाँ पर हम लोग सिंपली चलते हैं और राइट क्लिक करते हैं। सो गाइज यहाँ पर आप लोग देखोगे, फाइन, इस इमेज की हम लोग क्लास को देखते हैं। देखो यहाँ पर आप देख रहे हो इस इमेज की क्लास है। अब ये दो क्लासेस यहाँ पर यूज हुई है, बट हम लोग को दोनों ही नहीं लेनी है, हमें केवल ये वाली इमेज वाली क्लास लेनी है। तो गाइज यहाँ पर अगर मैं वापस होवर करता हूँ इसके ऊपर, आप देख सकते हो, एक बार के लिए मैं इसको क्लोज करूंगा, वापस हम लोग इंस्पेक्ट में जाएंगे, ठीक है, and let me select this move tool को सेलेक्ट करने के बाद एक बार मैं इसको नीचे कर दूंगा और यहाँ पर जैसे ही मैं होवर करूंगा इस वाली इमेज के ऊपर, आप देखोगे यहाँ पर image dot W P image twenty six एक क्लास ये है, डॉट लेजी लोडेड एक क्लास ये है। तो मैंने क्या किया, केवल एक ही क्लास ली, हमारा उससे काम हो जाएगा, ठीक है। लेजी लोड वाली क्लास को हम लोग इग्नोर करेंगे, फाइन। तो यहाँ पर आप देख रहे हो मैं एक टैग बना रहा हूँ, ठीक है, और इस टैग को बनाने के बाद गाइज हमें एक ट्रिगर बनाना है। ट्रिगर जो है वो हमारा डोम रेडी के ऊपर होगा, ये ट्रिगर ऑल पेजेस पे नहीं है, तो मैं एक बार प्लस करता हूँ यहाँ पर, ठीक है, और यहाँ पर मैं लिख दूंगा डोम रेडी, ओके, एंड यहाँ पर ट्रिगर कॉन्फ़िगरेशन में हम लोग आ जाएंगे, डोम रेडी को मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ, fine, all DOM ready events, perfect. और यहाँ पर हम लोग गाइज इसको सेव कर देंगे, फाइन। तो गाइज ये हमारे यहाँ पर टैग बन चुका है और इसका ट्रिगर भी हम लोग ने डिफाइन कर दिया है कि ये टैग कब फायर होगा, डोम रेडी वाली कंडीशन के ऊपर फायर होगा। तो मैं गाइज इसको एक बार के लिए सेव कर दूंगा और फिर हम लोग प्रीव्यू वाले पे चलेंगे कि ये टैग जो है वो फायर हो रहा है या नहीं, फाइन। तो इसको हम लोग देख लेंगे। एक बार हम वापस आ जाते हैं यहाँ पर, let's see यहाँ पर कोई एरर तो नहीं है, let's come down, नहीं यहाँ पर ये परफेक्ट है। तो ये जो हमारा ट्रैक होवर इंटेंट है ये आप देख सकते हो, यहाँ पर ये हमारी इमेज क्लास हो गई और ये जो फिफ्टीन हंड्रेड लिखा हुआ है this is basically time, right. ये फिफ्टीन हंड्रेड मिली सेकेंड्स है कि इतने टाइम तक एटलीस्ट होवर रहना चाहिए, राइट। तो ये लगभग डेढ़ सेकेंड है ताकि हमें पता चल सके एक्चुअली कि होवर हुआ है, ठीक है। तो कुछ टाइम ड्यूरेशन आप जितना भी चाहें टाइम ड्यूरेशन रख सकते हैं। अब मैं गाइज यहाँ पर प्रीव्यू के ऊपर क्लिक करूंगा और वापस हम लोग गैलरी के ऊपर आ जाते हैं। इंस्पेक्ट को मैं क्लोज कर देता हूँ यहाँ से और प्रीव्यू को लोड हो जाने के बाद हम लोग यहाँ पर जो हमारा प्रीव्यू एंड डिबग मोड है उसमें जाके हम लोग चेक कर लेंगे जो हमने कंडीशंस डिफाइन किए, डोम रेडी वाली ट्रिगर बेसिकली डिफाइन किया, उसके ऊपर जो हम लोगों ने टैग बनाया है वो फायर हो रहा है या नहीं हो रहा है। तो गाइज यहाँ पर आप देख सकते हो हमारा जो प्रीव्यू एंड डिबग वाली विंडो है वो ओपन हो गई है, ठीक है। मैं नीचे आता हूँ एक बार के लिए एंड यहाँ पर देख रहे हो आप बड़े सारे टैग्स फायर हमें दिख रहे हैं, ठीक है। और मैं डोम रेडी दिखाता हूँ, डोम रेडी पे देखो यहाँ पर देखो टैग्स फायर हमें दिख रहा है, फाइन। अब गाइज हमें होवर करना है, फाइन। जैसे ही मैं यहाँ पर होवर करूंगा, देखो मैं यहाँ पर होवर कर रहा हूँ, हम लोगों को लगभग डेढ़ सेकेंड तक के लिए होवर यहाँ पर करना है। जैसे ही मैं यहाँ पर होवर करता हूँ आप देख रहे हो एट्थ वाला जो आपको यहाँ पर दिख रहा है समरी के नीचे, इसमें आप देख रहे हो ये इवेंट है G T M dot hover, ठीक है। ये हमें इवेंट यहाँ पर दिख रहा है G T M dot hover, fine. तो गाइज यहाँ पर आप देख सकते हो G T M dot hover. अब गाइज इसके बेसिस पर जो G T M dot hover हमें यहाँ पर दिख रहा है, इसके बेसिस पर हमें गूगल एनालिटिक्स में डेटा भेजनी है। तो यहाँ पर तो चीज़ें ठीक चल रही हैं। वापस हम लोग टैग्स के ऊपर आएंगे, अब हम लोग न्यू के ऊपर क्लिक करेंगे, फाइन। और यहाँ पर मैं लिख देता हूँ Google Analytics hover image hover, ठीक है, image hover, right. And यहाँ टैग कॉन्फ़िगरेशन में हम लोग आ जाएंगे and within tag configuration Google Analytics हम लोग यहाँ से सेलेक्ट कर लेते हैं, ओके। एंड यहाँ पर हम लोग सेलेक्ट कर लेंगे इवेंट। इवेंट में मैं कैटेगरी यहाँ लिख देता हूँ image hover और एक्शन में भी मैं एक बार के लिए image hover यहाँ पर एंटर, फाइन। गाइज इसके बाद हम लोगों को यहाँ गूगल एनालिटिक्स आईडी अपनी सेलेक्ट कर लेनी है और यहाँ ट्रिगर में गाइज यहाँ पर ट्रिगर हमें नहीं दिखेगा, ठीक है। सो गाइज ट्रिगर के केस में हमें कस्टम इवेंट यहाँ पर लेना पड़ेगा, ठीक है। मैं ले लेता हूँ कस्टम इवेंट और ये जो हमारा इवेंट है जो यहाँ पर आप लोगों ने देखा था, ठीक है, मैं एक बार वापस वेबसाइट के ऊपर आता हूँ, G T M dot hover इसे हमें लेना है, तो मैं यहाँ पर ले लेता हूँ G T M dot hover, परफेक्ट। और गाइस ट्रिगर कॉन्फ़िगरेशन में वापस आ जाऊंगा और यहाँ से हम कस्टम इवेंट ले लेंगे, ठीक है। और इवेंट का जो नाम है वो मैं लिख देता हूँ यहाँ पर G T M dot hover. तो मैं यहाँ पर G T M dot hover enter कर दूंगा, right. All custom events G T M dot hover, that's it. और गाइज इसके बाद हम लोग यहाँ पर सेव कर देंगे। इस बार जो हमारा ट्रिगर है वो एक कस्टम इवेंट है जिसका नाम है G T M dot hover. तो जैसे ही G T M dot hover होगा, ठीक है, जैसे ही G T M dot hover होगा, एनालिटिक्स में हमें जो इन्फॉर्मेशन है जो यहाँ पर हम लोगों ने एंटर करी, कैटेगरी और एक्शन, ये हमें दिख जाएगा। फाइन। तो गाइज मैं इसको कर देता हूँ सेव एंड इस कंटेनर को हम लोग पब्लिश भी कर देते हैं यहाँ पर। सो गाइज सेव करने के बाद आ, मैं वापस एक बार रिफ्रेश करता हूँ एंड वापस हम लोग एक बार को रिफ्रेश करते हैं। मैं वापस एक बार के लिए इसके ऊपर होवर करूंगा। गाइज इस बार रिफ्रेश करने के बाद मैं जैसे ही इसके ऊपर होवर करता हूँ, ठीक है, आप देख सकते हो यहाँ एट जो है हमारा G T M hover eight, इसके ऊपर जैसे ही मैं क्लिक कर रहा हूँ आप देख रहे हो टैग यहाँ पर फायर हो रहा है गूगल एनालिटिक्स image hover. और अगर हम लोग वापस गूगल एनालिटिक्स में आएंगे और रियल टाइम में आएंगे तो यहाँ जब हम लोग इवेंट्स के अंदर जाएंगे तो यहाँ पर हमें वो इन्फॉर्मेशन जो हम लोगों ने गूगल एनालिटिक्स के टैग फायर कराने वाले जब सेटिंग्स हम लोग कर रहे थे वहाँ पर हम लोगों ने एंटर करी थी, यहाँ पर आप देख सकते हो image hover image hover जो हम लोगों ने वहाँ पर लिखा था वो हमें यहाँ पर दिख रहा है। सो गाइज अगर हम किसी इमेज के ऊपर होवर कर रहे हैं या यूजर जो है वो किसी इमेज के ऊपर हमारी वेबसाइट के ऊपर होवर कर रहा है तो उस एक्टिविटी को हम गूगल टैग मैनेजर के through as event Google Analytics में ट्रैक कर सकते हैं। दोस्तों इस पर्टिकुलर वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then good bye.